सभी साथियों को मेरा नमस्कार। आप सभी का मेरे YouTube channel NTA NET preparation में स्वागत है। आज 26 नवंबर की दिनांक है और आज के दिन को हम संविधान दिवस के रूप पर मनाते हैं, तो इसी को लेकर आज का वीडियो है। क्योंकि 26 नवंबर को संविधान दिवस क्यों मनाया जाता है, कब से मनाया जाता है, ये कुछ भ्रांतियां हैं, उनको आज मैं स्पष्ट करने का प्रयास करूंगा। और संविधान दिवस की इस विशेष बेला पर आप लोगों से संविधान के कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं पर बात करेंगे। तो आइए प्रारंभ करते हैं अपना आज का वीडियो। मेरा नाम है Rajendra singh और आप सभी का एक बार पुनः से मैं अपने YouTube channel पर स्वागत करता हूं। तो सबसे पहली भ्रांति जो लोगों को है वह यह है, क्योंकि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हमारा संविधान बनकर लागू हो गया था, तो इसी दिन से 26 जो ये संविधान दिवस है वो मनाया जाता है। कहीं बार मैंने लोगों को बोलते सुना है, जो कि ये गलत बात है। 19 नवंबर 2015 को इसकी सर्वप्रथम घोषणा हुई थी और 26 नवंबर 2015 को पहली बार हमने क्या है, संविधान दिवस बनाया था। तो एक तो आप लोग इस चीज का ध्यान रखिएगा। दूसरा, एक कंफ्यूजन लोगों के पास यह रहता है कि 26 जनवरी 1950 को जब हमारा संविधान लागू हुआ है तो आखिर 26 नवंबर को हम संविधान दिवस क्यों मना रहे हैं। तो इसका सीधा सा उत्तर है, आप सभी जानते हैं कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हमारा संविधान बनकर तैयार हो गया था, किंतु 26 जनवरी 1950 को हमने इसे लागू किया। उसको 26 जनवरी 1950 को लागू करने के पीछे भी एक कारण था। वह घटना है कि 26 जनवरी 1930 को रावी नदी के तट पर कांग्रेस के अधिवेशन, कांग्रेस के जो कार्यकर्ता थे उन्होंने उस दिन को क्या है, स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाने की घोषणा कर दी थी। और उस दिन से 26 जनवरी 1930 से वो प्रत्येक वर्ष 26 जनवरी को स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाते थे। किंतु 1947 में 15 अगस्त 1947 को हमारा देश आजाद होता है और स्वतंत्रता दिवस 15 अगस्त को मनाया जाता है। तो उस 26 जनवरी के दिन को याद रखने के लिए ही 26 जनवरी 1950 को हमारा संविधान लागू किया गया था। तो एक भ्रांति यह आपकी दूर हुई होगी कि 26 नवंबर को जब बनकर तैयार हो गया था तो 26 जनवरी यानी कि लगभग दो माह रुकने की क्या आवश्यकता थी, यह भ्रांति दूर हुई। उसके पश्चात अब हम थोड़ा सा संविधान के दर्शन पर बात कर लेते हैं। आखिर ये संविधान निर्माण की बात कहाँ से आई और इसका इस पर ज़्यादा गहराई से दृष्टिपात मैं नहीं करूंगा, क्योंकि इस पर अलग से पूरा कॉन्स्टिट्यूशन का मेरे चैनल पर पेज, कॉन्स्टिट्यूशन का पूरा पेज है, उसमें जाकर आप क्या है सारे वीडियोस को देख सकते हैं और गहराई से जानकारी ले सकते हैं। फिर भी कुछ महत्वपूर्ण बिंदु हैं जिन पर बात करना आवश्यक है, जैसे कि 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की प्रथम बैठक होती है। संविधान सभा यानी कि जिसने संविधान का निर्माण करना था। 9 दिसंबर 1946 को इसकी प्रथम बैठक होती है और डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को, जो कि सबसे वयोवृद्ध सदस्य थे हमारी संविधान सभा की, उनको इसका अस्थायी अध्यक्ष उस दिन चुन लिया जाता है। उसके पश्चात 9 दिसंबर 1946 को इसकी दूसरी बैठक होती है और उस दिन डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को इसका जो संविधान सभा थी उसका स्थायी अध्यक्ष चुन लिया जाता है और जो एच एन मुखर्जी थे उनको संविधान सभा का क्या है, सॉरी हाँ एच सी मुखर्जी जो थे उनको संविधान सभा का उपाध्यक्ष उस दिन चुन लिया जाता है। 13 दिसंबर 1946 की तिथि को भी याद रखना महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस दिन जो उद्देश्य प्रस्ताव, जो कि लगभग लगभग उसका सेम सा रूप हमारी प्रस्तावना में देखने को मिलता है, वो उद्देश्य प्रस्ताव कि आखिर हम करेंगे क्या, कैसे संविधान का निर्माण करेंगे, इस रूप में उद्देश्य प्रस्ताव को 13 दिसंबर 1946 को भारतीय संविधान सभा के सामने जवाहरलाल नेहरू द्वारा रखा जाता है। उस उद्देश्य प्रस्ताव को आपको यह तिथि भी याद रखनी है, 13 दिसंबर 1946 को यह रखा जाता है और 22 जनवरी 1947 को संविधान सभा सर्वसम्मति से इसे पास कर देती है और उसके पश्चात ही क्या है, संविधान को बनाने को लेकर कार्य होता है। आपको यह भी याद होना चाहिए कि हमारी संविधान सभा में पहले 389 सदस्य थे, यानी कि तीन सौ नवासी सदस्य थे, किंतु बाद में सिर्फ दो सौ छियानबे सदस्य इसमें बच गए थे, क्योंकि मुस्लिम लीग ने क्या है, बहिष्कार किया था। और आप जानते हैं कि अलग पाकिस्तान राज्य का क्या है, गठन हो चुका था, तो उस कारण बाकी बचे सदस्य वहां चले गए थे। तो दो सौ छियानबे सदस्यों ने मिलकर क्या है, भारतीय संविधान का निर्माण किया था। यह मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि एक भ्रांति और मैं किसी व्यक्ति विशेष का, किसी समुदाय विशेष का विरोध नहीं कर रहा, बल्कि क्योंकि राजनीति विज्ञान का एक छात्र हूं इसलिए स्पष्ट करना चाहता हूं, क्योंकि एक भ्रांति बहुत अधिक हमको देखने को सुनने को मिलती है कि संविधान जो संविधान है उसके निर्माण में डॉक्टर अंबेडकर ने महत्वपूर्ण योगदान दिया था, इसमें कोई शक नहीं है, क्योंकि प्रारूप समिति के वह अध्यक्ष थे। उन्होंने प्रारूप बनाकर तैयार किया था, वह भी अपने अन्य सात सदस्यों की समिति के साथ। तो ये भ्रांति फैलाई जाती है कि इन्होंने अकेले ही संविधान बनाया था, तो इस भ्रांति से भी आप बच के रहें। ये प्रारूप समिति, प्रारूप यानी कि जिन्होंने रूप, स्ट्रक्चर दिया था कि कैसा हमारा संविधान होगा, तो इसमें उनकी महत्वपूर्ण भूमिका थी। और इनके साथ सात अन्य सदस्य थे, पैसे नौ सदस्य थे, एक की मृत्यु हो गई थी, एक ने अपना पद छोड़ दिया था। तो इस प्रकार नौ सदस्यों ने मिलकर प्रारूप का तैयार किया था, यह आपको मालूम होना चाहिए। तो ये कुछ भ्रांतियां हैं, उसके संदर्भ में आज संविधान दिवस है, तो संविधान दिवस आखिर क्यों मनाया जाता है संविधान दिवस, इसी को जानने के लिए क्या है, संविधान दिवस क्यों मनाया जाता है, इसको जानने के लिए ही संविधान दिवस मनाया जाता है कि आखिर हमारा संविधान है क्या, क्या हमारा संविधान हमको देता है। हम अपने संविधान के बारे में जानकारी प्राप्त करें, लोगों को जागरूक करें, इसलिए ही संविधान दिवस मनाया जाता है। तो 26 नवंबर 2015 को इसको पहली बार मनाया गया था और अभी ये 2020 में क्या है, छठवीं बार संविधान दिवस मनाया जा रहा है। ये आपको ध्यान होना चाहिए। इसके अतिरिक्त अगर भारतीय संविधान की बात करें तो बहुत सी विशेषताएं, विशिष्ट विशेषताएं उन्हें कहेंगे, जो कि हमको विश्व के अन्य संविधानों में देखने को नहीं मिलती है। जैसे भारत का संविधान विश्व का सबसे बड़ा संविधान है। इसके अतिरिक्त भारत का संविधान विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान है। हमारे संविधान में जब यह बनकर तैयार हुआ था, तीन सौ पिचानबे अनुच्छेद, आठ अनुसूचियां और 22 भाग थे। वर्तमान में इसमें अगर गिनती के रूप में देखें तो 475 से अधिक अनुच्छेद हैं, 12 अनुसूचियां हैं और 25 भाग हमारे संविधान में इस समय है। हमारे संविधान में मौलिक अधिकारों का इतना विस्तृत वर्णन किया गया है कि उतना जितना वर्णन हमारे मौलिक अधिकारों का किया गया है उतना तो अमेरिका का कुल संविधान है। इतना अधिक विस्तृत वर्णन मौलिक अधिकारों का किया गया। लोगों की नागरिकता के संदर्भ में सबसे प्रारंभ में ही वर्णन किया गया है। भूखंड के क्षेत्र में वर्णन किया गया है। भाग एक में भारत का क्या भूक्षेत्र होगा इसका वर्णन किया गया है। भाग दो में नागरिकता का वर्णन किया गया है। भाग तीन में मौलिक अधिकारों का, भाग चार में नीति निदेशक तत्वों का वर्णन किया गया है, मौलिक कर्तव्यों का वर्णन किया गया है। केंद्र व्यवस्थापिका, केंद्र की जो राज्य व्यवस्था है, राज्य की, उसके बाद राज्य या प्रांतों की जो व्यवस्था है, उसके पश्चात पंचायती राज, जो विशिष्ट क्षेत्र हैं हमारे केंद्र शासित प्रदेश हैं, सबकी शासन व्यवस्था का वर्णन किया गया है। चुनाव आयोग, निर्वाचन आयोग, इन सब का वर्णन हमें हमें हमारे संविधान में देखने को मिलता है और एक बहुत विस्तृत हमारा संविधान है। तो ये कुछ बातें थी जो कि संविधान दिवस के अवसर पर मुझे आपसे कहनी थी। इसके अतिरिक्त कुछ अन्य बातें इंपॉर्टेंट हैं जो कि आपको, क्योंकि तिथियां हैं और तिथियां याद करने में काफ़ी कंफ्यूजन होता है, तो इसलिए तिथियों को याद रखिएगा। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास है, 26 नवंबर उन्नीस सौ पचास है, 26 जनवरी 1950 है। इसके अतिरिक्त राष्ट्रगीत और राष्ट्रगान को भारत के संविधान ने अपनाया था और कई बार ये पूछा भी जाता है कहीं एग्जाम्स में, तो आप ये याद रखिएगा। 24 जनवरी 1950 को भारतीय संविधान में जो राष्ट्रगीत है वो वंदे मातरम, उसको अपनाया गया था और राष्ट्रगीत और राष्ट्रगान एक समान इनको महत्व देते हुए राष्ट्रगान जनगण मन को अपनाया गया था। इसके अतिरिक्त संविधान निर्माण होने से पूर्व ही 22 जुलाई 1947 को हमने तिरंगा को अपने राष्ट्रध्वज के रूप में अपना लिया था। तिथि याद रखिएगा 22 जुलाई 1947। इसके अतिरिक्त 24 जनवरी 1950 को ही भारत के प्रथम राष्ट्रपति के रूप में क्या है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद प्रथम राष्ट्रपति भारत के बनते हैं 24 जनवरी 1950 के दिन ही। इसके अलावा मैं आपको बता ही चुका हूं कि सच्चिदानंद सिन्हा आपको ध्यान रखना है, इस अस्थायी अध्यक्ष थे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद स्थायी अध्यक्ष थे, एच सी मुखर्जी हमारे उपाध्यक्ष थे संविधान सभा के। इसके अलावा उद्देश्य प्रस्ताव के बारे में मैंने आपको बताया कब रखा गया, कब ये पास हुआ, 13 दिसंबर 1947 को रखा गया था और 22 जनवरी सॉरी 1946 को रखा गया था और 22 जनवरी 1947 को इसे पास आउट कर दिया था। इसे सर्वसम्मति से क्या है, संविधान सभा ने इसे पास कर लिया था। इसके अतिरिक्त हमारे संविधान को बनाने में 2 वर्ष 11 माह और 18 दिन का समय लगा। 50 लाख से अधिक क्या है धन इसमें व्यय हुआ, लगभग साठ बासठ लाख रुपया इसमें व्यय हुआ। तो ये कुछ बातें थी जो भारतीय संविधान के संदर्भ में है, आप सबको इसकी जानकारी होनी चाहिए। इसके अतिरिक्त अगर आप लोगों को संविधान के बारे में मैंने अपने YouTube चैनल पर अलग से इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का पेज बनाया हुआ है, उसमें जाकर आप क्या है, मेरे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन से संबंधित समस्त वीडियो को देख सकते हैं और उनकी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। क्योंकि भारतीय संविधान मैंने जैसा बताया कि बहुत बड़ा संविधान है, इसको पढ़ने में समझने में क्या है वर्षों वर्षों लग सकते हैं। तो उसको जो समझा है हमने उसको बताने का प्रयास किया है। आप लोगों ने मुझे सुना और मुझसे जुड़े रहने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।